तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी ए सेकेंड सेमेस्टर के एजुकेशन यानी कि शिक्षा शास्त्र के most important question and answer के बारे में। जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है उनको ये वीडियो कंप्लीट देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो से उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और ये सारे क्वेश्चन कई बार परीक्षा में रिपीट भी हो चुके हैं, तो इस बार भी आने की पूरी उम्मीद है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको जानना है कि कौन-कौन से प्रश्न आने की उम्मीद है आपकी परीक्षा में, तो वीडियो को कंप्लीट देखते रहिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सेमेस्टर आपका बी ए सेकेंड है, सब्जेक्ट एजुकेशन यानी शिक्षा शास्त्र है, और जिन जिन भी यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं लिखित होने वाली हैं उन सभी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए वीडियो महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला यानी प्रथम प्रश्न है कि बेसिक शिक्षा के मूलभूत सिद्धांत क्या है। जो बेसिक शिक्षा होती है उसके कुछ सिद्धांत होते हैं, उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए इसका उत्तर लिखना है कि भारत में ठीक है, निरक्षरता का उन्मूलन करने के लिए बेसिक शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत सात साल से चौदह साल तक के बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य रूप से शिक्षा प्रदान करने की योजना बनाई गई है। भारत जैसे निर्धन और अशिक्षित देश के लिए यह उपयुक्त भी सिद्ध होती है। इसमें बालक विद्यालय में विभिन्न प्रयोगों को करते हुए स्वावलंबन और आत्मनिर्भरता का पाठ सीखेंगे। उनके द्वारा जो वस्तुएं निर्मित होंगी उन्हीं से उनका समस्त पढ़ाई का खर्च चलेगा। इस तरह बालकों के माता-पिता उनकी पढ़ाई में खर्च करने से मुक्त रहेंगे, ठीक है। और वहीं पर एक प्रमुख ठीक है, समाजशास्त्री हैं, शिक्षा शास्त्री हैं, विद्वान, जिनका नाम है काका साहब कालेलकर ने लिखा कि सार्वभौमिक अनिवार्य शिक्षा सात वर्ष से चौदह वर्ष तक देनी चाहिए। तो बेसिक शिक्षा का जो मूल सिद्धांत है कि भारत में, भारत देश में सात साल से लेकर चौदह साल तक के बच्चों को, चाहे वो लड़की हो चाहे लड़का हो, ठीक है, बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाए और अनिवार्य मतलब कि कंपलसरी भी है और निःशुल्क शिक्षा प्रदान करने की योजना या फिर सिद्धांत मुख्य है, ठीक है, या फिर योजना बनाई गई, या फिर बेसिक शिक्षा का मूल सिद्धांत यही है कि सात साल के व चौ, चौ, सात साल से लेकर चौदह साल तक के जो बालक हैं, बच्चे हैं भारत में, उनको निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा दी जाए, ठीक है। ये योजना का गठन किया गया और भारत जैसे निर्धन और अशिक्षित देश के लिए ये बहुत ही बड़ा योगदान है और बहुत ही बड़ी चीज़ है, ताकि सभी स्टूडेंट पढ़ सकें, सभी स्टूडेंट समझ सकें और अपने द्वारा जो कार्य किया गया है उसको वो समझें कि हमने किस प्रकार किया है और इसका आने वाले फ्यूचर में क्या उपयोग है, ठीक है। और इस प्रकार जो बच्चे के माता-पिता हैं वो बच्चे की जो फीस देनी पड़ती है या फिर पढ़ाई का जो खर्चा हो देना पड़ता है उससे मुक्त रहें, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे बेसिक शिक्षा के मूलभूत सिद्धांत के बारे में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि उच्च शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य बताइए। ये क्वेश्चन गारंटी वाला है, यानी कि हायर एजुकेशन के उद्देश्य बताइए। जैसे कि आप बीए कर रहे हैं, बीएससी कर रहे हैं, तो इसका उद्देश्य क्या, आप क्यों कर रहे हैं, तो चलिए जानते हैं।
उत्तर में लिखना है कि एक प्रमुख, ठीक है, राधा कृष्णन आयोग ने उच्च शिक्षा के जो उद्देश्य निश्चित किए हैं उन्हें निम्नलिखित रूप में क्रमबद्ध किया जा सकता है। और राधा कृष्णन ने कुछ प्रमुख उद्देश्य बताए हैं उच्च शिक्षा के, जिसमें पहला है कि युवकों में युवक यानी कि जो जवान लोग हैं यानी कि युवा लोग हैं, युवा युवकों में प्रजातांत्रिक मूल्यों, समानता, स्वतंत्रता, भ्रातृत्व और न्याय का संरक्षण एवं संवर्धन करना है। दूसरा है युवकों में राष्ट्रीय अनुशासन की भावना का विकास करना है कि राष्ट्र को ध्यान में रखते हुए कोई भी कार्य करें, राष्ट्र के खिलाफ ना करें, ठीक है, राष्ट्र के अनुशासन में रहकर कोई कदम उठाएं, कोई गलत ना उठाएं, ठीक है। और अगला है कि युवकों में विश्व बंधुत्ता और अंतर्राष्ट्रीय सद्भाव का विकास करना, युवकों का यानी कि जो युवा हैं उनका अत्यधिक विकास करना, ठीक है, आध्यात्मिक विकास करना। और पाँच नंबर है कि ऐसे व्यक्तियों का निर्माण करना जो शारीरिक दृष्टि से स्वस्थ एवं मानसिक दृष्टि से प्रबुद्ध हैं, कंप्लीट हैं। अगला है कि व्यक्तियों के आनुवंशिक गुणों को ज्ञात कर उनका विकास करना कि भैया वो उसका आनुवंशिक यानी कि उसकी जो पीढ़ी है वो किस प्रकार की है, ठीक है, और उसको उस प्रकार से क्वालिटी देना, उस प्रकार से उसको योग्य बनाना, उसमें सहायता करना विकास में। तो ये है गई छठवीं। सातवीं कि ऐसे व्यक्तियों का निर्माण करना जो राजनीति, राजनीति, प्रशासन, व्यवसाय, उद्योग और वाणिज्य के क्षेत्र में, ठीक है, क्षेत्र में नेतृत्व कर सके। तो ये कुछ प्रमुख उच्च शिक्षा के उद्देश्य हैं। तो आप इस प्रकार लिख सकते हैं। अगर आपको अपनी भाषा में लिखना है, आपको लगता है कि हम इस तरीके से लिख सकते हैं, तो आप बिल्कुल अपने लैंग्वेज में, अपनी भाषा में लिख सकते हैं उच्च शिक्षा के उद्देश्य, ठीक है, बना के भी लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है कि मुगल काल शिक्षा का स्वर्णिम, स्वर्णिम, ठीक है, स्वर्णिम युग था, टिप्पणी लिखिए इस पे। यानी कि जो मुगल काल था वो शिक्षा का स्वर्णिम युग था, स्वर्णिम काल था, उसके बारे में आपको सफाई देना है या फिर टिप्पणी लिखनी है। तो उत्तर लिखना है कि मुगल काल शिक्षा का स्वर्णिम युग था। निसंदेह यह कथन अक्षरशः सत्य है, क्योंकि इस काल में विशेषकर अकबर, शाहजहाँ, हुमायूं जैसे शासकों ने शिक्षा को बढ़ावा देते हुए दिल्ली, आगरा, फतेहपुर, सी, ठीक है, सीकरी, लाहौर में प्रमुख शिक्षा केंद्र बनवाए। मुस्लिम काल की सबसे बड़ी देन उर्दू भाषा की उत्पत्ति थी। उस समय में मकतब और मदरसों में शिक्षा का अध्ययन, ठीक है, शिक्षा का माध्यम अरबी तथा फारसी भाषा थी, ध्यान रखना है। परंतु अकबर ने कुछ शिक्षण संस्थानों में हिंदी भी शिक्षण व्यवस्था कराई, ठीक है, कि हिंदी भी लोग जाने, उसको पढ़ें, समझ सके।
निसंदेह मुस्लिम काल की शिक्षा ने भारतीय जीवन प्रणाली पर अमिट छाप छोड़ी। मुस्लिम काल की शिक्षा धार्मिक उद्देश्यों के साथ साथ छात्रों को भविष्य के लिए तैयार करने वाली थी। मुस्लिम काल में व्यावसायिक शिक्षा में हस्तकला हुआ, ललित कलाओं का विकास हुआ। ताजमहल, लाल किला, फतेहपुर सीकरी का बुलंद दरवाज़ा आदि वास्तुकला के उत्कृष्ट उदाहरण हैं। इस प्रकार निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि मुगल काल शिक्षा का स्वर्ण युग है या फिर स्वर्णिम युग है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हमेशा नहीं फंसाता है, लेकिन कुछ परीक्षाओं में फंस चुका है, मतलब कुछ वर्षों में, तो ध्यान दे लेना है थोड़ा। अगला है कि बौद्धकालीन शिक्षण संस्थाओं पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, तो ये भी कभी कभी आ जाता है। इसका उत्तर लिखना है कि बौद्ध काल में शिक्षा सामान्यतः मठों, विहारों एवं संघारामों में होती थी। छात्र साधारण रूप से बौद्ध मठ में बारह वर्ष रहकर अध्ययन करते थे। तक्षशिला, नालंदा, वल्लभी, विक्रमशिला, मिथिला, अमरावती आदि प्रमुख शिक्षण संस्थाएँ थी। बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली में अध्ययन काल बाईस वर्ष निर्धारित किया गया था। ध्यान रखें कितने वर्ष, बौद्धकालीन शिक्षा में प्रणाली में अध्ययन जो यानी कि सीखने का समय था वो बाईस वर्ष निर्धारित किया गया था। बारह वर्ष की प्रव्रज्या तथा दस वर्ष की उपसंपदा, इस प्रकार तीस वर्ष की आयु तक शिक्षण चलता था। बौद्ध मठ अथवा विहार बड़े नगरों में टिकट सॉरी हाँ बौद्ध मठ अथवा विहार बड़े नगरों में निकट खुले स्थान पर बनाए गए थे। इनमें आवासीय शिक्षा की व्यवस्था थी, यानी कि उसमें बच्चे रह भी सकते थे, स्टूडेंट रह भी सकते थे, उस वहीं पर शिक्षा भी प्राप्त कर सकते थे। इस प्रकार की व्यवस्था की गई थी। गुरुओं के लिए यानी टीचर्स के लिए गुरु निवास और शिष्यों के लिए छात्रावास बनाए गए थे, यानी कि टीचर्स भी वहीं पर भैया मतलब कि कमरे रूम्स बनाए गए थे कि वहीं पर रह सके और वहीं पर पढ़ा सके, और जो शिष्य थे उनके लिए भी व्यवस्था की गई थी कि वहीं पर पढ़ें और उसी में रहें भी। तो इस प्रकार लिखेंगे इसके बारे में परिचय। अगला प्रश्न है गुरुकुल से आप क्या समझते हैं, ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, तो गुरुकुल के बारे में जानते हैं। भिक्षाटन एवं दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति को ध्यान में रखते हुए गुरुकुल किसी ग्राम या नगर के निकट शांत एवं सुंदर प्राकृतिक स्थान पर स्थित होते हैं। वो किसी गांव के किनारे या फिर किसी नगर के किनारे जहां पर अच्छे वातावरण मिलता हो और सुंदर जगह हो, सुंदर प्रकृति हो और शांत हो, वहीं पर गुरुकुल बनाए जाते थे, वहीं पर गुरुकुल स्थित होते थे। ठीक है, गुरुकुल प्रणाली वैदिक शिक्षा की प्रमुख विशेषता थी। ध्यान रखेंगे गुरुकुल प्रणाली जो है ये वैदिक शिक्षा की मुख्य विशेषता थी। विशेषता थी। गुरु के उच्च विचारों, आदर्शों अनुकरण करके वे अपने श्रेष्ठ जीवन का निर्माण करते थे, यानी कि जो टीचर्स थे, जो गुरु थे, उनके मार्गदर्शन में ही अगला मतलब कि कोई भी कदम उठाते थे। ठीक है, इस वजह से वो अपना जीवन जो है वो श्रेष्ठ जी सकें और श्रेष्ठ तरीके से अपने जीवन में कुछ उन्नत कर सकें। तो इस प्रकार लिखेंगे इसके बारे में परिचय। और ब्रिटिश कालीन शिक्षा के परिचय दीजिए। तो ये क्वेश्चन बहुत कम आता है तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं, उत्तर पढ़ भी सकते हैं।
अगला प्रश्न है कि शिमला शिक्षा सम्मेलन क्या अभी बहुत कम आता, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं है, इसलिए हम इसको इग्नोर करेंगे, बाकी आप लोग पढ़ भी सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर कई बार आ चुका है कि राष्ट्रीय आंदोलन में शिक्षा से क्या तात्पर्य है, ठीक है। तो कांग्रेस ने सात अगस्त 1905 ईस्वी के कलकत्ता अधिवेशन में बंगाल के विभाजन के विरोध में राष्ट्रीय आंदोलन करने का निश्चय किया। यह आंदोलन स्वदेशी आंदोलन के नाम से जाना जाता है। इस समय राष्ट्रीय आंदोलन के मुख्य चार अंग थे। पहला, स्वराज्य की प्राप्ति, दूसरा था राष्ट्रीय शिक्षा का प्रसार, स्वदेशी वस्तुओं का उपयोग या फिर प्रयोग, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, ठीक है। यानी कि जो चीज़ रहे वो देशी में रहे, यही मुख्य उद्देश्य था, ठीक है। वो चाहे शिक्षा का हो, वो चाहे किसी वस्तु का हो, ठीक है, या फिर कई अन्य चीज़ हो। और उसके बाद कलकत्ता अधिवेशन 1906 में कांग्रेस ने राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था की मांगे, ठीक है, व्यवस्था की मांग निम्न आधारों पर की है। जैसे कि पहला है शिक्षा पर भारतीयों का नियंत्रण हो, ऐसी शिक्षा की व्यवस्था जिसमें देश प्रेम की भावना जागृत हो, राष्ट्रीय शिक्षा में अंग्रेजी को महत्व नहीं दिया जाना चाहिए, राष्ट्रीय शिक्षा में पाश्चात्य ज्ञान और विज्ञान को उचित स्थान दिया जाए। तो इस प्रकार आप लिखेंगे। इसका परिचय बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और नेक्स्ट क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है, तो इसके बारे में भी जानेंगे। राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन की क्या-क्या उपलब्धियाँ हैं या फिर राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन की क्या उपलब्धियाँ थी। तो इसका उत्तर लिखना है कि राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन में या फिर राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन ने विभिन्न प्रकार की उपलब्धियाँ प्राप्त की हैं, यानी कि बहुत सारी अचीवमेंट मिली राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन को। इसी का प्रतिफल था कि बेसिक शिक्षा के सिद्धांत का स्वरूप निश्चित हुआ। जमिया मिलिया, शांत निकेतन, वनस्थली विद्यापीठ और अरविंद आश्रम जैसे या फिर आश्रम जैसी संस्थाओं का विकास हुआ। आंदोलन ने ही राष्ट्रीय शिक्षा के सिद्धांतों के प्रतिपादन का रास्ता, ठीक है, प्रशस्त किया है। तो इस प्रकार लिखेंगे राष्ट्रीय शिक्षा में आंदोलन की उपलब्धियाँ के बारे में, अचीवमेंट के बारे में। कई बार आ चुका है क्वेश्चन, हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि इस बार भी आएगा, ध्यान रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण साबित है आप लोगों के समस्त कि माध्यमिक स्तर पर व्यावसायिक शिक्षा के उद्देश्य बताइए। तो कुछ प्रमुख उद्देश्य हैं, ध्यान से सुनेंगे। पहला कि उभरते हुए नए नए औद्योगिक क्षेत्रों के लिए मध्यम स्तर की जनशक्ति तैयार करना। दूसरा, श्रम के प्रति निष्ठा तथा सामाजिक बदलाव लाना, ठीक है, श्रम जो मेहनत से लोग कार्य करते हैं। स्वराज, ठीक है, स्वरोजगार के लिए छात्रों को तैयार कर लेना, यानी कि स्वयं वो अपना बिजनेस खड़ा कर सके, अपने देश में रहकर कोई, ठीक है, स्टार्टअप कर सके, उसके लिए तैयार करना। और अगला, छात्रों के बड़े वर्ग को विभिन्न व्यावसायिक पाठ्यक्रम में भेजना। और ग्रामीण विकास तथा बेरोजगारी व निर्धनता के उन्मूलन के राष्ट्रीय लक्ष्यों की प्राप्ति में सहायता प्रदान करना। ये कुछ माध्यमिक स्तर पर व्यावसायिक शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि माध्यमिक शिक्षा में व्यवसायीकरण की समस्या क्या है। क्वेश्चन बहुत कम आता तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, मेरे अकॉर्डिंग इग्नोर कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि प्रतिभा पलायन का क्या तात्पर्य है। क्वेश्चन कुछ बार, कई बार तो नहीं आया, बार बार तो नहीं आ रहा, लेकिन कुछ परीक्षाओं में आया है, तो जान लेते हैं इसके बारे में भी। प्रतिभा पलायन शब्द से तात्पर्य है या फिर मतलब है किसी देश से बुद्धिजीवी वर्ग जैसे डॉक्टर्स अथवा किसी वर्ग की विशेष प्रतिभा, ठीक है, प्रतिभाओं का अन्य देश में बेहतर सुविधा मिलने के कारण प्रस्थान कर जाने से है। प्रतिभा पलायन का अर्थ मानव पूंजी रूपी संसाधनों का अंतर्राष्ट्रीय हस्तांतरण है, जो अपेक्षाकृत उच्च शिक्षा प्राप्त व्यक्तियों का विकासशील देशों में विकसित देशों में प्रवास है। तो हालांकि क्वेश्चन आता बहुत कम आता, तो आपकी इच्छा है तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। तो कुछ इसी प्रकार के आपकी परीक्षा में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे के सारे क्वेश्चन आएंगे, दो तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जिस इस वीडियो पे जो कि आपकी परीक्षा में देखने को मिल सकते हैं। बाकी इसी तरह छोटी-छोटी वीडियो बना के, छोट कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना के आपके हम एग्जाम की तैयारी कराते रहेंगे। और बस आप लोग पर डे वीडियो देखते रहिए और पूरा देखते रहिए ताकि आपको जानकारी मिल सके। और मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपका अपना ही चैनल success2u है। जय हिंद।